साथियो नमस्कार जीस तरह से हम सभी जिलों में जा रहे हैं ग्राउंड रिपोर्ट के लिए ओपिनीन पूल के लिए 2022 के विदान सभा आगामी चुनाओ को लेकर आज हम प्रताब गड़ जिले में हैं जहां पे कारिकरम था पाशी समाज को लेकर आज हम वहां पे हैं हमें का आपा गज में इसमें वरतमान में बिनोत कमार सरोजी बिधायक हैं तो हम इन युवाओं से बात करेंगे कि 2022 के विदान सभा चुनाओं में युवाओं को क्या राय है यह जो है बिदायक को बदलेंगे या नहीं बदलेंगे उत्तर प्रदेश में किसको मुक्रमंत्री के र west आप और कारक्रम में आते हैं canda से लिए डॉय कॉसा करक्रम था व हूर महीं प negóतें आप अच्र souvent बेंव धर्थ म्यषु नहीं है श्रॉट्थ कुस्स कुछ मालूम थो और जो पासी माह सम्नाओ रख्षा गया है यह हमारेसी समाज कि लोगों के स्वेशिके रहके सा थक्ति लिए काहे लिए कि ने कॉलेज खुला है और ना सब दुकान बंद है ना कहीं आने जाने कोई सब पुछ बंदे तो हैं अच्छा कब से बंदे मालूम है तक मालूम तो नहीं है लगभग हो गया कि 2020-22 मार्च से जब से क्रोना का लगडाउन लगा तब से बंदे में आपको यहां पर बहुत असर पड़ता है किस तरह का अब बताएं किस तरह का मतलब जैसे सिच्छा का बेरोजगारी बेरोजगारी कहीं आने जाने की असुद्धा अप जो है पड़ते हैं या दंदा पान हाँ पड़ते हैं अच्छा रोजगार अभी कुछ नहीं अभी कुछ नहीं बेरोजगारी चल रहे हैं बहुत जादा तो यह बेरोजगारी आप किस नजर से देख रहे हैं आपके साथ किसा है वो क्या हूँ हमारे आसपास के जो परवस ते रहते हैं लोग उनके द्वारा तो योगी सरकार के कारेकालों से आप कितना खुष है मैं यह पूछ रहा था तो उनको एक परसंट भी हम खुष नहीं अच्छा अरे ने कुसे बाईया आपको गल्ला दे रहे हैं जोला भी दे रहे हैं किसान निदी दे रहे हैं बहुत सारे युजनाइं सरकारी का है कुष कुछ नहीं मिल रहे हैं कि सरकारी संसाधन जितने भी आते घवाँ पहुच पाते हैं तो समाज पार्टी गें इसliche को लग रहे हैं हुआ और पार्टि हिसको लख रहे हैं हमारे साथ नए साथ हैं हम इंसे भी बात करेंगे कि अगामी बिधान सभा जो चुना होने वाले थो हजार बारिस में उसको किस नजर से युगा लोग देखते हैं तो आपका नाम क्या है हमारा नाम शीबुपाशीी सिर्माइ रियापुर्ग्राम सभण करहने वाला जो रही मात मुद्दे की दोचार बाइस की मैं ये योगी सरकार से बिलकुल नहीं कुछ हुँ हूं योगी सरकार से क्यों रहा तो होगा कि हमारी बेरोजगारी भी बंद है स्कूल कालेज भी बंद है जिसे कि जब हम लोग व्हुप पढ़एंगे हमें चैसे हमें θα değildर मंदीर मंदीर मंधिन नहीं चाहिए स्कूल चाहिए धाय शुल questo स्वी यहां कि हम नहीं है उनका बहुत बढ़ा साजीस है उस पे यह पहुत जाने वाला आप जाने वाला है चला गया जला वे रोजगारी को लेकर क्या तो आप जाने बहुत ज्यादा समय से बढ़ रहे हैं जो सब्सक्राइब तो हम लोग कैसे बढ़ेंगे एह हमारा समाज कैसे बढ़ेगा तो आज तक हमारा गांज जहां था वहीं है तो आप जान लीजिए बिधायक जी बाबा गंज ब्लाग के विधायक हैं आप खुदी आए होंगे प्रयाग राज जन्पत से आपको खुदी पता चला होगा कि आप कितनी अच्छी बाबा गंज में क्या की एं हैं कैसा कि हैं हमा पडोसी हैं आज तक उन्होंने बहुत प्रकार की कांडुगा बहुत प्रकार के दंगा फसाद हुए आज तक हमारे गाउं में वह सरोजी तो है आपके समाज से करें मैं ऐसे समाज को लात मारता हूं अच्छा आपकी बार जो है किसको किस जाति को लोग बनाएंगे अभी तो नेड़ा नहीं हुआ फिराल लेकिन कुंटा विदान सभा से गुल्सन आएंगे गुल्सन यादो जी आएंगे अच्छा आप जो है ब्योसाय क्या है में जाना क इस सरकार बहुत ज्यादा ही गंदी है हमारे हिसाब से तो यह सरकार राज्य से भी चली जाए केद्र से भी चली जाए अन्य कोई सरकार आएगी तो काम जरूर होगा क्योंकि इतने आप जान लेजिए किसान भाई को गल्ला होता है कम पैसे में लिया जा रहा है उसका श्ट लगाने के बाद यह कहीं प्रांगड में और क्या बोलते हैं लंगर चलाते हैं यह सब जरूरी नहीं है लेकिन हमारा किसान ही हर जगा मर रहा है हमारा हर जगा गरीब भाई मर रहे हैं कुछ भी नहीं मिलता है घर वालों को भी नहीं मिलता है घर वालों को बात चुले पू किस कि सरोकार बनाना चाहते हैं किस पार्टी को मैं तो आप देख लीजिये कि जैसा कि यह आई थी अब को बता दिए कि सभीत्री फूले जी आई थी बहुत अनवी पार्टी कांग्रेस वाइटी के बैशा समाजवादी पार्टी भी कि आए बीजएपी में कहा जाता है कि ललो का गमचवा देखके ला तो सपाई नहां तो आप सपा के पहन के बाइख़ए सपा इस तरह सकते हैं कि तुलना नहीं कर सकते हैं कि हम कौन क Fit के हैं हम कि धर में करें यह यूपी के लोग कहते हैं कि निला जंडा और लालगमचा और सë पॉपा इसन्द गया को ही चुना क्योंकि निला जो जंडा होता है वो सबके उपर से चलता है इसलिए बाबा साहिब कि निल्ह notification नी जंड़ा चुना है बाबा सुह के बताएं वे अनुसार से कि आप लोग चलते हैं, बिल्कुल चलते हैं, बाबा साहिब को मानते हैं, बाबा साहिब की बहु origins की चलते हैं झाल झाल